नगर के महावित स्वामी दिगंबर जैन मंदिर सारनी में प्रतिवर्शानों सर इस वर्ष भी जैन धर्मियों के द्वारा पर्यूशन पर वो बड़े उत्साह के साथ मनाया गया जिस प्रकार हिंदूों में गनेश शतूर्थी, मुस्लीमों में ईद, सिक्कों में गुरुनानक जैनती और इसाईयों में क्रिस्मस के तेवहार को बड़े ही उत्साह और हर्स के साथ मनाया जाता है ठीक उसी प्रकार जैन धर्म अन्याईयों के द्वारा जैन धर्म का सबसे बड़ा तेवहार पर्यूशन पर वो बड़े ही उत्साह के साथ मनाया जाता है गनेश शतूर्ती के दिन से ही इस पर्वक को विधी पूर्वक उत्तम छमाधर्म से प्रारम और छमावानी के साथ समापन किया जाता है यहां पर्वक ग्यारा दिनों का ग्यारा लक्षनों पर आधारित होता है यह लक्षन है छमा, आरजव, सत्य, सौच, सैयम, तप, त्याग, दया, आंकीचन और ब्रह्मचर्य आधी इस पर्वक के अंतरगर्थ पूर्न सच्छिता के साथ जैन धर्म अनियायु द्वारा व्रत को धारन किया जाता है लोक्षमाय आश्ना एवं तयाग भावना के साथ इस वरत को धारन करते हैं प्रति दिन शाम पूजन के बाद शास्त्रवाचन किया जाता है जिसमें लोगों के द्वारा अपने अपने विचार वेक्त किये जाते हैं मैं लेक्टा, साथुमारा ये चीज तो आप कि पहने किये सकते हैं इकनी सी चीज कहने लिए आपने तेमनीता सभाई कर लिया एक बहुद ही शास्य उत्रथ, बहुद हमान्ति उत्रथ, बहुद ह्थतर उत्रथ उन्हों मैं लेक्टा, माना उसको मैं लूदाएं ये तो तीन दिन है, उन तीन दिन है, मैंने कुछ को आता है। तस पश्यार भजन कितन किया जाता है। कितन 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 है, मैंने कुछ क सम चच मेंना क्युछ को वैंने कितन को तीन है, डाता है। तंक ऐस पन-दॉन के जाता है, आता है, मैंने कुछ कोुछ को देए्ग वैं चाहरे मालहें, घा बरेयों जेलूं सब्सक्ट सामा माल्हां, ट Netflix लचार रखेव liber हां इस पूजन में विशेषता चार इंद्र मनोनित किये जाते हैं इस व्रत को लोग अपने सुच्छा से बिना अन्य जलग्रान किये भी करते हैं इस व्रत को करने का मुख्य उद्देश स्वयम को पापों से मुक्ति दिलाना और अंजाने में हुई भूलिया अन्य त्रूटी हेतु एक दूसरे से छमायाचना करना है